दोस्तों जस्ट सेवन मिनट पहले अब तक की stock market के लिए अगर आप देखेंगे निफ्टी बैंक के लिए एक सबसे अच्छी अपडेट आ रही है। आफ्टर लॉन्ग टाइम ये अपडेट आपको देखने को मिल रही है, बट स्टिल देखिएगा प्रेशर तो ऑलरेडी है mid cap, small cap, banks, Nifty सब में आपको देखने को मिल रहा है, बट एटलीस्ट ये राहत की सांस है कि आप ऑल टाइम हाई के आसपास रीच करने वाले हो। ऑल टाइम हाई की मैं बात कर रहा हूं और सात मिनट पहले अपडेट आई है, मार्केट क्लोज होने के बाद ही अपडेट आती है, तो आपके लिए और भी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो इंडिया का फॉरेक्स अगर आप चेक करेंगे तो इंडिया का फॉरेक्स का डेटा आ चुका है। फॉरेक्स डेटा रिजर्व और ट्रेमेंडस परफॉर्मेंस एक्सपेंशन देखने को मिला टेन बिलियन डॉलर का, अप्रॉक्स साढ़े दस बिलियन डॉलर आप कह सकते हो। लेकिन ये बात इतनी ज़्यादा यहाँ पे मायने वाली क्यों है? क्योंकि अप्रॉक्स आप अपने देखिएगा आसपास पहुँचने वाले हो अपने ऑल टाइम हाई जो हम लोगों ने कोविड के टाइम पे लगाया था। तो आप समझ सकते हो ये कितनी बड़ी बात होगी। मनी कंट्रोल पे जाके आप ये डेटा चेक कर सकते हो, ये कैसे निफ्टी बैंक के लिए इम्पैक्टफुल होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले अगर आप देखेंगे जो परफॉर्मेंस है, जो दमदार परफॉर्मेंस है, वो ये बता रही है कि हमारी करेंसी बहुत मजबूत अपने आप को होल्ड कर रही है। हमारी करेंसी डॉलर के सामने झुक नहीं रही। आपको पता है करेंसी डेप्रिसिएशन बैंकों के लिए, किसी भी देश के लिए, वित्तीय घाटे के लिए, सबके लिए बैड बैड न्यूज़ होती है। लेकिन ऐसे में अगर आपकी करेंसी स्ट्रांग है और स्ट्रांग हो रही है, मजबूत हो रही है और इस तरीके से फॉरेक्स बढ़ रहे हैं जो कि आपको अदर कंट्रीज में देखने को नहीं मिल रहे हैं, तो ये आपके लिए एकदम ब्लेसिंग्स हैं। तो आप समझ सकते हैं the reserve took a hit, the central bank deployed the kitty to defend the rupee. तो अगर आप देखेंगे central bank time to time forex market में शॉर्ट पोजीशन बनाता रहता है ताकि वो अपने पैसे को, अपनी रुपए के पोजीशन को, प्रेशर को कम कर सके। तो आप समझ सकते हैं कि दो साल का, तीन साल का रिकॉर्ड तो तोड़ ही दिया है एटलीस्ट यहाँ पे ये जो डेटा आपको देखने को मिल रहा है, तो आप समझ सकते हैं जंप करा है 10.47 बिलियन डॉलर से, और ये लगातार दूसरा हफ्ता है जब इस तरीके का जंप देखने को मिला है। तो आप पूरी तरीके से चेक कर सकते हैं 636। अब मैं आपसे ऐसा क्यों कह रहा हूं कि ये बहुत ही आप ऑल टाइम हाई के पास पहुंचने वाले हैं, यह मैं आपको बताता हूं और ये किस तरीके से निफ्टी बैंक के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं किसी भी देश का जब भी क्या होता है, किसी भी देश का फॉरेक्स बढ़ता है तो वो उस देश की इकॉनमी के लिए, बैंकों के लिए, वित्तीय घाटे के लिए, मजबूती के लिए, करेंसी के लिए, सबके लिए पॉजिटिव अपडेट होती है। इन सारी चीज़ों के लिए अगर पॉजिटिव अपडेट आती है तो वो बैंकों के लिए अच्छी अपडेट होती है और stock market के लिए भी अच्छी अपडेट होती है। अगर आप देखेंगे लास्ट पर्टिकुलर देखिएगा मंथ में, लास्ट पर्टिकुलर वीक में भी आपको राइज देखने को मिला था 6.55 बिलियन डॉलर का, जो कि आप समझ सकते हैं कितना बड़ा था। और दोनों को ऐड कर दिया जाए तो दो हफ्ते में 16 बिलियन डॉलर का इंक्रीमेंट देखने को मिला है, जो कि अब तक का इस साल का सबसे बड़ा इंक्रीमेंट है, आप कह सकते हो विद इन टू वीक में। और अगर आप देखेंगे तो 2021 में यहाँ पे अक्टूबर में जो फॉरेक्स का ऑल टाइम था, ऑल टाइम हाई, वो कितना है 645 बिलियन डॉलर, जिससे आप अब केवल देखिएगा, केवल और केवल कितनी दूरी पे हैं, मैं आपको दिखा देता हूं, 636 हैं। और आपको पता है 645 अगर आप कम कर देंगे तो 5 इधर कम हुए, 4 इधर कम हुए, तो जस्ट नौ डॉलर, नौ बिलियन डॉलर आप कम हो। और 9 बिलियन डॉलर क्रॉस होते ही अगर आप देखेंगे तो हम ऑल टाइम हाई पे पहुंच जाएंगे, जो हमारे फॉरेक्स मार्केट के लिए सबसे अच्छी बात है। एफसी अकाउंट में बहुत बड़ी तेजी देखने को मिली है 8 बिलियन डॉलर की। फिर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एफसी अकाउंट के साथ साथ गोल्ड में भी इस बार सबसे ज़्यादा, अब तक की सबसे ज़्यादा 2.29 बिलियन का एक इंक्रीमेंट देखने को मिला है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। स्पेशल ड्राइंग देखिएगा यहाँ पे 18 बिलियन से देखिएगा 18 बिलियन हो गए हैं और काफ़ी बड़ा इंक्रीमेंट यहाँ पे भी देखने को मिला है। और जो आईएमएफ में पोजीशन है हमारी वो भी बढ़ चुकी है 19 मिलियन डॉलर से। तो आप समझ सकते हैं 19 मिलियन डॉलर से पोजीशन बढ़ना वो देश की इकॉनमी के लिए, देश में इनफ्लो आने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए निफ्टी बैंक जो ओवर सोल्ड कैटेगरी में बैठा हुआ है तो उसके लिए राहत की सांस है जो Monday इंपैक्ट करेगी। तो फोकस करेगा। राम राम।